हलो गाईज, वेलकम टू पूरी पड़ाई, तो आज हम देखेंगे structure of webpage, जैसे कि हमने पिछली वीडियो में देखा था, website is a collection of web pages, अगर हमें एक web page बनाना आ गया, तो हम आसानी से website बना सकते हैं, क्योंकि website जो होती है, हमारी collection of web pages होते हैं, और आपको अगर web page बनाना है, तो एक structure follow करना पड़ता है, जो कि www.worldwide web में आपको provide करना रखा है, तो आपका structure कैसे है, मैं आपको यह बताना चाहता हूँ, starting में आपका जो structure होगा, structure में आपका starting और ending tag होगा, tag में आपको आपको बता चका हूँ, पिछली वीडियो में, तो html और html जो आपका tag है, starting और ending tag है, वो आपको सब कुछ जो आएगा आपका एक web page में, वो इसके अंदर लिखना होगा, everything about the web page should be enclosed here, ठीक है, अब यह html के अंदर आप क्या क्या लिखेंगे, मैं भी आपको बता देता हूँ, छोटा सा example, जैसे inside the html, html tag, each web page has a head part described in a head and a head tag, ठीक है, इसके अंदर आपका क्या होता है, head part होता है, एक heading part होता है, just like एक body होती है, उसमें की head होता है, और आपका पूरी body होती है, तो वैसे ही आपका एक head part होता है, structure में, तो उसके structure में आप जैसे title लिख सकते हैं, जैसे title of the web page should be put here, और आगे चलके मैं आपको js, javascript, css, यह सब चीरे पढ़ाऊंगा, वो भी आपको html के head tag में लिखी जाएगी, ठीक है, इसके बाद आपका head हो गया, आपकी एक body part होता है, जिसको हम body से लिखते हैं, इसका tag होता है body और body, तो body के अंदर mainly जो content है आपका, जो आप दिखाना चाहते हैं, यूजर को web pages पे, मैं आपको दिखा देता हूँ, एक example लेके, जैसे की आपने home पे click कर रहे हैं आपर, आपको home पे click नहीं करना है वैसे, home पे click करना के आपको मैं पताना चाहता हूँ, कि ये आपका जो content दिख रहा है आपको, जैसे आपको ये content दिख रहा है, जो भी आपने सब कुछ लिखा है, ये आपका सब कुछ body part में लिखा जाता है, head part में आपका simply title दिखा जाता है, ये title उपर दिखाए दे रहा है आपको, ठीक है, basically हमें अभी title ही पड़ेंगे, आगे चलके हम CSS, JavaScript जब पड़ेंगे, तो हमें और ज़्यादा चीज़ें सुन में आएंगी, कि है tag में हम और क्या काई चीज यूज कर सकते हैं, ठीक है, तो आपका ये basically एक structure है, वेब पेज का, जिसे कि आपका वेब पेज बन जाएगा, तो next वीडियो में हम देखेंगे कि example एक छोटा सा example लेके देखेंगे, तो इसे run करा के देखेंगे example को practically कि आपका एक वेब पेज कैसे बनाए जाता है, तो तब तक के लिए, goodbye, thank you. Your feedback is valuable for all, so please comment, like and share with your friends, thank you.